देखे, प्रेंड question number 5 में दिया गया है If the third and the ninth terms of an arithmetic progression are 4 and minus 8 respectively, which term of it is 0? तो देखे, प्रेंड question में का जा रहा है, एक AP है, उस AP का third term 4 है और उसी AP का ninth term minus 8 है तो हमें प्रेंड find करके ये बताना है कि उस AP का कौन सा term 0 है तो चलिए प्रेंड find कर देखें तो देखे, प्रेंड question में दिया गया है, third term 4 है तो यहाँ पर से T3 is equal to, मैंने 4 लिख लिया है यह हमें question में ही given है T3 जो है, यह third term को represent करता है तो T3 की जगे पर हम लोग A plus 2D लिख सकते हैं इक्वल लगा करके 4 HD जैसे ही लिख लेंगे और इसे equation number 1 लिखेंगे आगे देखे, प्रेंड इसी question में दिया गया है जो 9th term है, minus 8 है तो यहाँ पर T9 is equal to minus 8 लिखेंगे यह भी हमें question में ही given है तो देखे, यह जो T9 है, 9th term को represent करता है तो T9 की जगे पर से A plus 8D लिख सकते हैं इक को लगा करके minus 8 HD जैसे ही लिखेंगे और इसे equation number 1 लिख लेंगे अब फ्रेंड देखे, क्या करेंगे equation number 2 में से equation number 1 को minus करेंगे तो चलिए, यहाँ पर यह मैंने equation number 2 लिख लिए अब इसके नीचे equation number 1 लिखेंगे minus यहाँ पर लग जाएगा और यह जो 2D लिखा है plus sign के साथ में तो यह minus यहाँ पर आ जाएगा और यह जो plus 4 लिखा है तो इसके साथ ही minus आ जाएगा अब यह जो sign, new sign लगाए हैं इनके mean के साथ में हम लोग calculation करेंगे तो उपर देखें फ्रेंट यहाँ पर से आप देख सकते हैं यह plus का आए और यह नीचे minus का आए है यह each other cancel out हो जाएंगे अब फ्रेंट यहाँ पर से देख सकते हैं 8D है और minus का नीचे 2D है 8D में से 2D minus कर देंगे तो फ्रेंट यहाँ पर 6D आ जाएगा इकोल लगाएंगे अब फ्रेंट देख सकते हैं यहाँ पर से minus का 8 है और यह minus का 4 है तो इसे simplify करने पर यह minus का 12 आ जाएगा अब फ्रेंट देखें यह जो minus का 12 है इसे 6 से divide कर देंगे तो फ्रेंट यहाँ पर यह minus 2 आ जाएगा यह जो D की value है D की value को हमलोग gonna question number 1 में चाएगे को A की value से मिलेगी तो मैंने यहाँ पर से हम क्या करेंगे जो D है यह की value question number 1 में पूट कर देंगे तो यहाँ पर यह मैंने लिख दिया food the value of D in addition number 1 तो देखिए equation number 1 यह है तो इसे मैंने यहां पर लिख लिया है यहां पर D की जगे पर minus का 2 put करेंगे यह वाली value तो यह friend मैंने D की जगे पर minus 2 put कर लिया है तोड़ाई से simplify कर लेंगे यहां पर देखे तो यहां पर से देखे A तो एज़िटी जा जाएगा यह जो 2 है plus का और जो minus के 2 से multiply करेंगे तो minus का 4 आजाएगा इक्वल में जो 4 लिखा है उसे एज़िटी जैसे लिख लेंगे अब friend देखे यहां पर से यह मैंने A is equal to 4 लिख लिया है और यह जो minus का यहां पर से 4 है इसे उठाएंगे लेप साइड में राइट साइड में ले आएगे तो यह plus का 4 हो जाएगा तो आगे next step में इन दोनों को plus कर लेंगे तो A की value friend हमें मिली है यहां से 8 तो यह friend हमने A की value 8 पता किये और D की value minus का 2 पता किये तो अब friend देखे question में का जा रहा है which term of it is 0 मतलब जो A P है उसका कौन सा term 0 है तो हम लोग suppose कर लेते हैं उसका nth term 0 है तो पहले यहां पर से nth term के लिए देखे formula होता है nth term को TN से लिखते हैं equal में देखे यह होता है A plus n minus 1 bracket के अंदर और into में D होता है तो हमने suppose कर लिया है जो इसका nth term है TN यह 0 है तो यहां पर 0 लिखेंगे अब देखेंगे यहां पर A और D की value put करेंगे A की value 8 और D की value minus 2 put करेंगे तो चली यह put कर देते हैं तो यह print मैंने A की जगे पर 8 और D की जगे पर minus 2 put कर दिया है अब थोड़ी print यहां पर से calculation करेंगे देखें यह तो 8 लिखा है इसे right hand side से उठा करके left hand side में ले आएंगे तो यह minus का 8 हो जाएगा एक को लगाएंगे और इस वाले term को ht जैसे लिख लेंगे आप friend आप देख सकते हैं यहां पर से यह minus का 2 है और यह minus का 8 है इस minus के 2 से इस minus के 8 को divide करेंगे तो यहां पर से यह plus का 4 इसका answer आ जाएगा तो यह इंड मेने यहाँ पर से हमजे लिख ल 부분이 लिख लिए अधर आए एकोल लगाएंगे और यहाँ अधरी यहाँ पर यहाँ बचाई इसा मैने जैश exhib λिख लिख लिख लिए क्छिए देखें ये यांपर से क्या कर लिए इनको दोनों को प्लश कर देंगे तब यह अगे दाएगा फ्लेस वाicion ईक्फ कर ले टाले हैं तो इंग्रेंड हमें नमबर पता कर लिया है जो की zero है ठीक है तो यह प्रेंड यह आप से लिख देंगे तो फिफ्ट नंबर का टर्म है वो जीरो है तो चलिए प्रेंड यह question नंबर 5 complete हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें यह सी इस अधमें तुछे के लिए ओकर थैंक यू